तो कैसे आप लोग मैं ऐसा करता हूं बहुत अच्छे होंगे और आज जो मेरे पीछे देख पाने यह वार्ड्रोप है उपर में देखेंगे तो यह संसेट है वार्ड्रोप भी संसेट तो इसका मैं पूरा आज डिजेन दिखाने वाला हूं वीडियो बहुत ही अच्छा होन कि इस बेड्रूम की जो साइज है कि यह दस फूडवाई 14 फूड़ है पहले में वार्ड्रोप से सुरू करता हूं कि यहां पर देखेंगे वार्ड्रोप का जो डिजेन है काफी अच्छा है स्टेप से आप भी डिजन करवा सकते हैं जैसे कि मैंने आपको बहुत सारे है यह गोल्डन है और यह ब्रॉन है इसी तीम डिजन में है और जो हैंडल है वह भी ब्रॉन में है यह मेरा वार्ड्रोप का इंग साइज है अंदर की और यहां पर देखेंगे पार्टिक रिक्वाइमेंट के हिसाब से यह मेरा अर्थी समभ डीफ है यहां पर देखेंगे इस परकार से और यहां पर यह हैंडल देखें दिया गया है से मुपर में हैंगिंग कपड़ा करने के लिए और यह ओटो एंजी से है ओटो एंजी हेड्रोलिक है एटोमेटिक आपका बंद हो जाएगा और निच्चे में यह फोल्डिंग सेल्प दिया गया है कि सेंप तीनों देखेंगे इसी परकार है और जो मेरा सेंट है कि यहां पर देखेंगे सवाल रखा गया इस परकार से आप भी रख सकते हैं अगर आपको लगें कि नहीं हमको थोड़ा सकती स्पेस कम करना है कि बीच में भी सेल्प लगा सकते आपका डोट डिवाइट में हो जाएगा यहां पर भी इसी परकार से हैं जो हमेशाब का यूज में नहीं आता उपर रख सकते हैं और सेम इहर भी देखेंगे तो डोट रोबर कपला हैंगिंग करने के लिए और नीचे आप कपला या कुछ भी रख सकते हैं यह फोल्डिंग सेल्फ है आपको अगर बेसिस पर सही ह लिए है तो फोल्डिंग पाल कि और निकाल सकते है ररा ऐसको सकते करने grandpa